C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा पाँच की पाठ्यपुस्तक हमारे Aas Paas का आठवां पाठ, Machchharon ki dawat, maleria की जाँच। आज रजत बहुत दिनों के बाद स्कूल आया है। सभी बच्चे उसे घेर कर खड़े हो गए। आरती ने पूछा, अब तुम कैसे हो? ठीक हूँ, रजत ने धीरे से जवाब दिया। जसकीरत बोली, घर पर तो खूब खेलते होंगे। रजत कुछ चिढ़कर बोला, बुखार में खेलने का दिल ही नहीं करता, ऊपर से कड़वी दवाई भी खानी पड़ी और खून भी टेस्ट करवाना पड़ा। जसकीरत बोली, खून टेस्ट? वह क्यों? बहुत दर्द हुआ होगा। रजत बोला, नहीं, जब सुई चुभी तो लगा जैसे चींटी ने काटा हो। दो तीन बूंद खून लेकर टेस्ट करने से पता चला कि मुझे maleria है। नैन्सी बोली, maleria तो macchhar के काटने से होता है। रजत बोला, हाँ, पर पता तो खून की जांच से ही चलता है। जसकीरत बोली, मेरे घर में तो आजकल बहुत macchhar हैं, पर मुझे तो maleria नहीं हुआ। नैन्सी बोली, अरे भाई, maleria हर macchhar के काटने से थोड़े ही होता है, वह तो बीमारी वाले macchhar से ही होता है। आरती बोली, मुझे तो सारे macchhar एक जैसे ही लगते हैं। रजत बोला, होते तो अलग-अलग होंगे। नैन्सी बोली, क्या उसी जगह से खून लिया था जहां macchhar ने काटा था? रजत बोला, नहीं भाई, macchhar ने कब और कहाँ काटा यह तो मुझे भी नहीं पता। नैन्सी बोली, खून में क्या दिखा होगा? उसमें क्या होगा जिससे maleria का पता चल पाया? पता करो, क्या तुम किसी को जानते हो जिसे कभी maleria हुआ हो? कैसे पता लग पाया था कि उन्हें maleria है? उन्हें maleria होने पर क्या-क्या तकलीफ हुई? Machchharon के काटने से और कौन-कौन सी बीमारियां होती हैं? कौन से मौसम में maleria ज़्यादा फैलता है और क्यों? Machchharon से बचने के लिए तुम्हारे घर में क्या-क्या उपाय किए जाते हैं? अपने साथियों से भी पता करो कि वे बचाव के लिए क्या करते हैं। यहाँ एक चित्र बना है जिसमें दिखाया गया है कि कांच की स्लाइड पर खून की बूंदें ली जा रही हैं जिससे खून की जांच होती है। maleria मादा macchhar एनोफिलीज से फैलता है।
एक और चित्र है, doctor मरियम स्लाइड को माइक्रोस्कोप यानी सूक्ष्मदर्शी से देखते हुए। इस माइक्रोस्कोप से एक चीज़ हज़ार गुना बड़ी दिखती है, इसलिए खून के अंदर की बारीकियाँ साफ़ दिखाई पड़ती हैं। कई माइक्रोस्कोप से तो इससे भी ज़्यादा बड़ा दिखाई देता है। पृष्ठ उनहत्तर। यहाँ रजत ने जो doctor से जाँच करवाई थी, उस रिपोर्ट का चित्र छपा है। यहाँ पर खून की जाँच की रिपोर्ट दी गई है। इसमें किन शब्दों से पता चल रहा है कि मरीज़ को maleria है? रिपोर्ट में लिखा है, नाम रजत, आयु 11 वर्ष, स्त्री या पुरुष? पुरुष, रोग की पहचान, ठंड लगकर कपकपी के साथ बुखार, खून में maleria के जीवाणु पाए गए। maleria की दवाई। maleria की दवाई बहुत पुराने समय से सिनकोना पेड़ की छाल से बनाई जाती है। पहले तो लोग छाल को उबालकर और छानकर ही इस्तेमाल करते थे, लेकिन अब छाल से दवाई बनाते हैं। अनीमिया क्या है? आरती कहती है, खून टेस्ट तो मेरा भी हुआ था, सिरिंज यानी इंजेक्शन भरकर खून लिया था, जाँच में तो अनीमिया निकला। रजत ने पूछा, वह क्या होता है? आरती बोली, doctor ने कहा कि खून में हीमोग्लोबिन या आयरन की कमी है। doctor ने ताकत की दवाई दी, गुड़, आंवला और हरी पत्तेदार सब्जियाँ ज़रूर खाने के लिए कहा। यह भी बताया कि इनमें आयरन यानी लोहा होता है। नैन्सी बोली, कहीं उन्होंने मजाक तो नहीं किया? भाई खून में लोहा कैसे? जसकीरत बोली, कल अखबार में इस बारे में आया था। रजत हँसते हुए बोला, तो फिर तुमने लोहा खाया? आरती, ओहो, ये कोई चाबी वाला लोहा थोड़े ही होता है, पता नहीं कैसा होता होगा। जब मैंने खूब सब्जियाँ खाईं तो मेरा हीमोग्लोबिन बढ़ गया। पृष्ठ सत्तर। दिल्ली के स्कूलों में अनीमिया के कारण परेशानी। सत्रह नवंबर 2007, दिल्ली। नगर निगम के बहुत से स्कूलों में हजारों बच्चे अनीमिया का शिकार हैं। इससे बच्चों की शारीरिक और दिमागी तंदुरुस्ती पर असर होता है। इस कारण बच्चे ठीक से बढ़ नहीं पाते और उनमें फुर्ती भी कम होती है।
जो कुछ पढ़ाया जाता है, उसे समझने में भी परेशानी होती है। आजकल इन स्कूलों में बच्चों के हेल्थ कार्ड बन रहे हैं और उनकी जाँच भी चल रही है। एनीमिक बच्चों को आयरन यानी लोहे की दवाई दी जा रही है। बताओ। यहाँ आरती के खून की जाँच की रिपोर्ट दी गई है। पहली रिपोर्ट है 20 जून 2007 की। इसमें आरती का हीमोग्लोबिन आठ है और रिपोर्ट में लिखा है नॉर्मल रेंज 12 से 16 ग्राम। दूसरी रिपोर्ट 15 सितंबर 2007 की है। इसमें आरती का हीमोग्लोबिन है 10.5 ग्राम और रिपोर्ट में लिखा है नॉर्मल रेंज 12 से 16 ग्राम। अब आप बताओ, आरती की रिपोर्ट के हिसाब से हीमोग्लोबिन कम से कम कितना होना चाहिए था? आरती का हीमोग्लोबिन कितने दिनों में कितना बढ़ पाया? अखबार की रिपोर्ट में अनीमिया से होने वाली परेशानी के बारे में क्या लिखा है? क्या तुम्हें या तुम्हारे घर में किसी को खून टेस्ट की ज़रूरत पड़ी? कब और क्यों? पृष्ठ इकहत्तर। खून टेस्ट से क्या पता चला था? क्या तुम्हारे स्कूल में कभी हेल्थ यानी स्वास्थ्य की जाँच हुई है? doctor ने तुम्हें क्या बताया? पता करो। किसी doctor से या अपने बड़ों से पता करो कि खाने की किन चीज़ों में लोहा होता है। macchhar के बच्चे। जसकीरत बोली, maleria के बारे में एक पोस्टर तो हमारी क्लास के बाहर ही लगा है। सभी झटपट पोस्टर देखने पहुँच गए। पोस्टर में कुछ चित्र हैं, जैसे डिब्बा, कूलर, हैंडपंप और पौधे, जहाँ आसपास पानी भरा हुआ दिखाई दे रहा है। पोस्टर में लिखा है, क्या आप Machchharon को dawat दे रहे हैं? सावधान, maleria, डेंगू, चिकनगुनिया हो सकता है। Aas Paas पानी इकट्ठा जमा न होने दें, गड्ढों को भर दें। पानी के बर्तन, टंकी, कूलर को साफ रखें। हर हफ्ते सुखाएँ। मच्छरदानी का इस्तेमाल करें। गड्ढों में भरे पानी में मिट्टी का तेल छिड़कें। पृष्ठ बहत्तर। रजत बोला, देखो इस पोस्टर में लार्वे के बारे में क्या लिखा है, वे क्या होते हैं? नैन्सी बोली, Machchharon के छोटे बच्चे, ये देखने में macchhar जैसे बिल्कुल नहीं होते।
आरती बोली, तुमने कहाँ देखे? नैन्सी ने कहा, हमारे घर के पीछे पुराने घड़े में बहुत दिनों से पानी भरा पड़ा था। उसमें पतले पतले छोटे भूरे से रंग के कीड़े तैरते देखकर मैं हैरान रह गई। मम्मी ने बताया कि macchhar पानी में अंडे देते हैं, उन्हीं से ये निकले हैं, इन्हें लार्वे कहते हैं। रजत बोला, फिर तुमने क्या किया? नैन्सी बोली, पापा ने फ़ौरन ही घड़े का पानी फेंक दिया और घड़ा साफ़ करके सुखाकर उल्टा रख दिया। जसकीरत बोली, मुझे शाजिया आंटी ने बताया था कि मक्खियों से भी बीमारी होती है, पेट की बीमारी। रजत बोला, मक्खी तो काटती नहीं है, वह कैसे बीमारी फैलाती होगी? बताओ। बताओ, क्या तुमने कोई ऐसा पोस्टर कहीं लगा हुआ देखा है जिसमें मक्खी macchhar से बचाव के तरीके बताए हों? ये पोस्टर कौन लगाता होगा? अखबार में इस तरह के पोस्टर कौन देता होगा? इसमें किन बातों पर ध्यान दिलाने की कोशिश की जाती है? तुम्हें क्या लगता है कि इसमें टंकी, कूलर तथा गड्ढों के चित्र क्यों दिखाए गए हैं? सोचो और पता करो। सोचो, पानी में मछलियाँ डालने के लिए क्यों कहा होगा? ये मछलियाँ क्या-क्या खाती होंगी? पानी में तेल का छिड़काव करने को क्यों कहा गया होगा? पृष्ठ तिहत्तर। पता करो, मक्खी से कौन-कौन सी बीमारियाँ फैलती हैं और कैसे? खोज खबर। कक्षा के सभी बच्चे दो या तीन समूहों में बंट जाएँ। समूहों को आपस में यह तय कर लेना होगा कि स्कूल और आसपास के इलाके में कौन सी जगह का निरीक्षण कौन करेगा। स्कूल में या स्कूल के आसपास इन जगहों को देखो। क्या इन जगहों पर कहीं पानी इकट्ठा है या नालियाँ बंद हैं? अगर हाँ तो सही का निशान लगाओ। गमले, कूलर, टंकी, स्कूल का मैदान, गड्ढे, नालियाँ या और कोई जगह। यहाँ कितने दिनों से पानी इकट्ठा है? इन जगहों की सफ़ाई की ज़िम्मेदारी किसकी है? पानी में क्या-क्या नज़र आ रहा है? इन गड्ढों और नालियों की मरम्मत करवाने की ज़िम्मेदारी किसकी है? क्या इनमें से किसी जगह पर इकट्ठे हुए पानी में लार्वे भी दिखे? इन जगहों पर पानी इकट्ठा होने से क्या-क्या परेशानियाँ हो रही हैं? लिखो।
पोस्टर बनाओ, ज़िम्मेदारी याद दिलाओ। अपने समूह में कूलर, टंकी, नालियों जैसी जगह जहाँ पानी इकट्ठा होता है, साफ़ रखने के लिए पोस्टर बनाओ। स्कूल और घर के आसपास यह पोस्टर लगाओ। पता करो तुम्हारे स्कूल के आसपास की सफ़ाई करवाने की ज़िम्मेदारी किसकी है। यह भी पता करो कि चिट्ठी किसके नाम लिखनी है। यह कौन से दफ्तर में जाएगी। अपने कक्षा की तरफ़ से उन्हें अपने इलाके की सफ़ाई के बारे में जानकारी देते हुए एक पत्र लिखो। पृष्ठ चौहत्तर। सर्वे रिपोर्ट। कुछ और बच्चों ने भी सर्वे किया। उनकी रिपोर्ट के कुछ अंश यहाँ दिए गए हैं। आओ इन्हें पढ़ें। समूह एक। हमारे स्कूल में नल के पास कुछ हरा हरा सा था, जिसे काई कहते हैं, जो एक तरह के पौधे होते हैं। काई से वहाँ फिसलन भी ज़्यादा थी। बारिश में तो यह काई बहुत बढ़ जाती है। हमें तो लगता है ये पानी में उगने वाले छोटे छोटे पौधे हैं। समूह दो। स्कूल के पास का तालाब छोटे छोटे पौधों से भरा पड़ा है। देखने पर पानी तो नज़र ही नहीं आता। एक आंटी ने बताया कि ये पौधे तो अपने आप ही उगाए हैं। तालाब के आसपास गड्ढों में भी पानी जमा है। हमने इसमें लार्वे भी देखे। आसपास लगे पौधों को छूने पर बहुत सारे macchhar जो छुपे बैठे थे, उड़ गए। जसकीरत को लगता है कि यह गंदा तालाब पास में है, इसीलिए उसके घर में इतने macchhar हैं। बताओ, अगर तुम्हारे घर या स्कूल के आसपास तालाब या नदी हो तो उसे देखने जाओ। क्या पानी में या उसके आसपास हरी हरी काई दिखाई दे रही है? तुमने काई और किन किन जगहों पर देखी है? क्या किनारे पर या पानी में कुछ पौधे दिख रहे हैं? उनके नाम पता करो। उनके चित्र अपनी कॉपी में बनाओ। इन्हें लगाया गया है या फिर ये अपने आप ही उगाए हैं? पानी में और क्या-क्या दिख रहा है? सूची बनाओ। यहाँ रोनाल्ड रोस एक वैज्ञानिक की फ़ोटो छपी है। macchhar के पेट की कहानी वैज्ञानिक की जुबानी। यह मज़ेदार किस्सा आज से लगभग सौ साल पहले का है। एक वैज्ञानिक ने यह पता लगाया कि maleria macchhar से फैलता है। चलो उनसे ही सुनते हैं कि वे इस बारे में क्या कहते हैं।
मेरे पिता भारतीय थल सेना में जनरल थे। मैंने डॉक्टरी की पढ़ाई की, लेकिन मेरी दिलचस्पी कहानियाँ पढ़ने, कविता लिखने, संगीत और ड्रामे में थी। खाली समय में मैं यही सब किया करता था। पृष्ठ पिछहत्तर। उस समय maleria से बहुत जाने जाती थीं। यह बीमारी ज़्यादा बारिश और दलदल वाले इलाकों में पाई जाती थी। कुछ लोगों का सोचना था कि गंदगी में कुछ जहरीली गैसें होती होंगी, जिससे यह बीमारी फैलती है। एक doctor ने maleria के मरीज़ के खून में माइक्रोस्कोप से बहुत छोटे-छोटे बारीक जीवाणु देखे, लेकिन यह समझ में नहीं आ रहा था कि ये जीवाणु खून में कैसे पहुँचते होंगे। मेरे विज्ञान के गुरु ने अंदाज़ा लगाया और कहा, मुझे लगता है कि शायद maleria macchhar से फैलता है। इसकी जाँच करने के लिए मैं दिन रात Machchharon के पीछे ही पड़ गया। हम एक एक macchhar के पीछे बोतल लेकर दौड़ते। फिर maleria के मरीजों को मच्छरदानी में बिठाकर उन Machchharon को dawat देते। एक macchhar को अपना खून चुसाने के लिए मरीज को एक आना मिलता। मुझे सिकंदराबाद के अस्पताल के वे दिन हमेशा याद रहेंगे। macchhar को काट कर खोलना और उसके पेट के अंदर ताक झांक। एक बार मैं भी maleria का शिकार हो गया। माइक्रोस्कोप पर झुककर बारीकियाँ देखते देखते शाम तक आँखें जैसे धुंधला सी जाती थीं। गर्दन अलग अकड़ जाती। इतनी गर्मी थी फिर भी पंखा नहीं झल सकते थे, क्योंकि हवा से macchhar उड़ जाते। माइक्रोस्कोप में यह सब करने के बावजूद कुछ हाथ नहीं लगा। एक दिन किस्मत मेहरबान हो गई। हमने कुछ macchhar पकड़े जो देखने में थोड़े अलग थे। उनका रंग भूरा था और पंख छींटेदार थे। उनमें से एक मच्छरी के पेट में देखते देखते कुछ काला काला सा दिखा। गौर करने पर पता चला कि वे छोटे छोटे जीवाणु बिल्कुल वैसे ही थे जैसे हमने maleria के मरीजों के खून में देखे थे। उसी से हमें यह सबूत मिल पाया कि macchhar से ही maleria फैलता है। रोनाल्ड रोस को दिसंबर 1902 में चिकित्सा के क्षेत्र में बड़ा पुरस्कार मिला, नोबेल पुरस्कार। 1905 में मरते हुए भी वे कह रहे थे, कुछ ढूंढ लूँगा, नया ढूंढ लूँगा। हम क्या समझे? अपने घर में, स्कूल में और Aas Paas macchhar ना हो, उसके लिए तुम्हारी क्या ज़िम्मेदारी है? इसके लिए तुम क्या-क्या करोगे? कैसे पता कर सकते हो कि किसी को maleria तो नहीं?
Machchharon ki dawat. अभी आप सुन रहे थे कक्षा पाँच की पाठ्यपुस्तक हमारे Aas Paas का ये आठवां पाठ। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.